हालो मैं आसीज मेरे यूटूब चैनल आसीज नौल जोला में एक बार फेट से अपलोग का सवागत है आज मैं अपने ब्लॉग में नेरो लग का सैंथाटिक एनमिल की छोटी रेंज के बारे में एक ब्लॉग तयार किया है छोटी पैकिंग की क्या-क्या साइज आती है कितने में मर्यठी का होता है और किस लिडीटेल का क्या दाम होता है उसकी आज डिटेल देने के लिए मैंने एक ब्लॉग तयार किया है टिंके एनमिल के रेंज में काफी बदला होता है पैकिंग में बदला होती है पैकिंग न kıyn Right रेंज का नेने MRP का आ जाता है तो मैंने आप लोगों के लिए एक ब्लॉग बनाया है जिसमें हमने स्मॉल पैक के बारे में जानकारी देने के लिए नेरो लेक बहुत बड़ी कंपनी है पेंट कंपनी की दूसरी सबसे बड़ी की पेंट कंपनी है जो पेंट और इमल्सन पुट्टी और भी वाटरप्रूफिंग आइटम बहुत सारे बनाती है तो इनका जो उने में है वह काफी प्रीमियम क्योंडिक आता है हाइग फिनिस के साथ आता है और काफी अच्छा होता है मैंने एक ब्लॉग और त्यार किया है नीरो लेक्स अंथेटिक एनमिल का वह मैंने उसमें एनमल के पूरी नॉलिज देने के लिए पूरी कोसी दी तो उसी को को देखते हुए कश्टमर को का फीडबेग आया कि हमको छोटे रेंज के बारे में बताइए क्या-क्या साइच की आती है क्या-क्या पैकिंग आती है उसकी तो उसको लेके हुए मैंने एक तयार किया है यह आप देख सकते हैं मेरे सामने यह 50 ml का डिबबा है इस तरह का मिलता है औरेंज कलर का यहां पर नेरो लग सेंथेटिक एनमेल लिखा रहता है यहां पर नेरो लग का लोगो और यहां पीछे इसकी च्छोटे सी अमार पी होती और इदर इसका बारकोड होता है यह 50 ml का डिबा है यह 100 ml का डिबा है देखिए ऐसा दिख जाएगा यह आपको यह पर औरेंज कलर लगा सैंसितेटिक इनामल और इदर इसके बार कोड़ और पीछे इसकी एमर्पी होती है 100 ग्राम की पैकिंग है यह 200 ml की पैकिंग है यह भी सेम इदर बार बार कोड़ के साथ और नियरो लगवा बेजन रहता है और यह 500 ml की पैकिंग है इसके बगल में नेरो लगका बारकोड और इसके पीछे इसकी MRP आती है यह ऐसे नेरो लगका पैकिंग आती है छोटेगी 50 ml 100 ml 200 ml और 500 ml 500 ml लगबग आपको 270 रुपया इसकी MRP होती है रेड कलर की और जो अपने फिरोजा ब्लू गोल्डन ब्राउन कलर आते हैं उसका रेट MRP 200 रुपए MRP होता है कुछ कुछ कलर जो है MRP से महंगे महंगा होता है क्यों क्योंकि वो सबके पीगमेंट थोड़े महंगे आते हैं और पियो रेट की 72 रुपए की आती है 50 ml की पैकिंग 43 रुपए की आती है पियो रेट की और फिरोजा ब्लू गोल्डन ब्राउन वह आपको 36 रुपए की MRP आती है तो इनकी यह रेंज होती है 50 ml 100 ml 200 ml 500 ml इसका MRP और इसका क्वार्टी बहुत ही हाई क्लास का होता है तो यह इस तरह से आपको चार तरह के छोटे रेंज में आते हैं आप को आपको इसली चोटे मोटे कामों में यूज कर सकते है 50 ml पेइंट आता है कई चोटा-mोटा काम भूँ हो अफिर कहीं लिखावट करना है या पिर कहीं चोटे मोटे जगों पे पैंटिंग करनी है या क्राफ्ट डीजैन बनाना है तो वह hip policy कर सकते हैं 200 ml आपका जो है थोड़ा सा quantity अधिक है तो वो कोई और यूज में कर सकते हैं कहीं पुताई करना हो या फिर कोई और आजकल सिलेंडर पे या फिर क्राफ्ट बनाने में 200 ml की पैकिंग आजकल आती है छोटे मोटे चौकी हो गया कूलर हो गया श्टूल हो गया इस पर कर सकते है आदा लीटर पेंट है जिसमें जैसे एक लीटर कोई ले गया घटा तो आदा लीटर का ले लिया या 200 ग्राम का ले लिया तो वो जो है अपने काम अनुसार छोटा बड़ा रेंज का पेंट आता है तो आप लेगर के अपना काम कर सकते हैं इसमें आपको मिक्स अप MTO या जीपी तीनर या तार्पीन ओयल मिक्स करना है इस इनामिल में यह लगबक जैसे 500מ का पेंट है तो इसमें आपको लगबक 100mL एमय़ी या जीपी थीनर मिक्स करना है 200 ml का है तो उसमें 50 ml मिक्स कर सकते हैं इसी आपकी जववत है वैसा आप जो है उसमें अपना तारपी नॉयल, MTO या फिर GP Thinner मिक्स कर सकते हैं यह नेरो लग का एनामेल काफी प्रीमियम क्वालिटी का है हाई ग्लोस फिनिस के साथ आता है इसमूथ फिनिस आती है इसकी जहांपे भी करेंगे तो वहां इसमूथनेस अच्छी होती है कुईक ड्राइ होता है दो गंटे में यह पेंट सूप भी जाता है और साइनिंग और कवरेज भी काफी अच्छा होता है इसका इसको लगबग आप एक लीटर में आप लगबग इसको जो है 200 स्कौर फिट कवर कर सकते हैं इस पेंट से आदा लीटर में लगबग 100 स्कौर फिट कवर कर लेता है अगर कोई कूलर करना हो या फिर प्लाई करनी हो तो आप जो है अंदाजा कर सकते हैं और यह फाज रही होता है स्मूद फिनिस के साथ पेंट आता है और इस पेंट की लाइफ नेरोलक के एनमेल पेंट की लाइफ सेंथेटिक यह लगबग कंपनी तीन साल इसका जो है अर्यैनियक बूबट सेल लाइफ बूलती है आप जैसा आपकी रिकॉर्मेंट हो जैसा आपका जववत हो तो आप इसमें छोटे रेंज के बारे में जान सकते हैं हमारा वीडियो देख करके और हमारे वीडियो को देखने के लिए थैंक यू हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए थैंक यू कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूले थैंक यू